Good afternoon everyone, welcome back to Dhruv DA education channel. और हम अपने सेशन की दो क्लास कर चुके हैं जो स्टैटिक जीके से रिलेटेड हैं। फर्स्ट क्लास में हमने वेदों से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट थे वे डिस्कशन किए थे और सेकंड क्लास में यहाँ एंशिएंट इंडिया में जितने भी फॉरेन ट्रैवलर्स यहाँ आए थे और उनके विवरण से हमें प्राचीन भारत के बारे में जानकारी मिलती है, उनके बारे में हमने डिस्कशन किया था। और आज हमारे सेशन की तीसरी क्लास है और तीसरी क्लास में हम एंशिएंट इंडिया से ही रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट inscriptions हैं, जिन्हें हिंदी में अभिलेख बोलते हैं, उनके बारे में बात करेंगे। तो आज हमारे सेशन की तीसरी क्लास है, चलिए क्लास शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि अभिलेख होता क्या है। अभिलेख का अर्थ क्या है, किसको हम अभिलेख कहते हैं। अभिलेख इंग्लिश में inscriptions बोलते हैं इनको। और अभिलेख प्राय स्तंभों, शिलाओं, ताम्रपत्रों, मुद्राओं, मूर्तियों, मंदिरों की दीवारों इत्यादि पर खुदे हुए मिलते हैं। और अभिलेखों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? एपिग्राफी बोलते हैं। inscriptions क्या होते हैं? inscriptions जैसे शिलाएँ हैं या तांबे के बने हुए कुछ पात्र हैं या मुद्राएं हैं, मूर्तियां हैं, मंदिर की दीवार है, उनके ऊपर कुछ इस टाइप से लिखे हुए होते हैं। ये अभिलेख कुछ इस टाइप से लिखा हुआ होता है। इसको ही हम क्या बोलते हैं? अभिलेख बोलते हैं इन्हें। और अगर इनके अध्ययन को जो जिस प्रकार इनका अध्ययन किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? एपिग्राफी। ठीक है। भारत का सबसे पुराना अभिलेख हड़प्पा काल का माना जाता है। कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। भारत का सबसे पुराना अभिलेख कौन सा है? हड़प्पा काल का अभिलेख, जिसे अभी तक नहीं पढ़ा जा सका है, समझ में नहीं आया कि क्या लिखा हुआ था उस पर। सेकंड पॉइंट है, प्राचीनतम पठनीय अभिलेख सम्राट अशोक का है, जो पढ़ने में आया है, जिसे पढ़ सके हैं, वो सबसे प्राचीनतम अभिलेख कौन सा है? वो है सम्राट अशोक का। और इसे पढ़ने में 1837 में जेम्स प्रिंसेप को सफलता मिली थी। 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने इसे पढ़ा था। और प्राचीनतम पठनीय अभिलेख कौन सा है? जो सबसे पहला है वो है सम्राट अशोक का अभिलेख। सर्वाधिक अभिलेख मैसूर में पुरालेख शास्त्री के कार्यालय में संग्रहित हैं। इसके अंदर इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं। सबसे पुराना अभिलेख कौन सा है? हड़प्पा काल का अभिलेख है। और सेकंड पॉइंट है कि प्राचीनतम पठनीय अभिलेख किसका है, तो वो है सम्राट अशोक का। सबसे पहले किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। और कब पढ़ा था? 1837 में।
नेक्स्ट है <clears throat> सम्राट अशोक से रिलेटेड इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं ये भी। भारतवर्ष के सबसे प्राचीन अभिलेख सम्राट अशोक के हैं। किसके हैं? सम्राट अशोक के। सबसे प्राचीन अभिलेख सम्राट अशोक के हैं। ये अभिलेख लगभग 300 ईसा पूर्व के हैं। इतिहास के विद्वान DR Bhandarkar ने अभिलेखों के आधार पर अशोक का इतिहास लिखा है। किसने लिखा है? DR Bhandarkar ने। अशोक के अभिलेख की प्रमुख लिपियाँ ब्राह्मी है, यूनानी, खरोष्टी और अरामेइक है। ध्यान रखेंगे, ठीक है, चारों का नाम ब्राह्मी भी है, यूनानी भी है, खरोष्टी और अरामेइक। ये चार क्या हैं? अशोक के अभिलेखों की लिपियां हैं। इन लिपि के अंदर वे लिखे गए हैं। जिन स्थानों पर अशोक के अभिलेख मिले हैं उनमें से मास्की, गुज्जरा, निट्टूर और उद्गोलन प्रमुख हैं। इन चार जगह पे अशोक के अभिलेख मिले हैं। कहाँ कहाँ? मास्की, गुज्जरा, निट्टूर और उद्गोलन। इनकी एक छोटी सी ट्रिक है, मगन होकर उड़ो। क्या है? मगन होकर उड़ो। मगन में से मास्की, गै से गुज्जरा, न से निट्टूर, ठीक है, और उड़ो से क्या बन गया? उदय गोलम, उड़ो गोलम, ठीक है, उदय गोलम। तो इनकी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। पेपर में कोई कहीं ये क्वेश्चन आ सकता है कि अशोक के जो अभिलेख हैं वो किस किस स्थान से प्राप्त हुए हैं। इन अभिलेखों में अशोक के नाम का नाम स्पष्ट लिखा हुआ है। इसके अतिरिक्त अन्य अभिलेखों में उसे देवनाम प्रियदर्शी, देवों का प्यारा कहा गया है। ठीक है, अशोक के अभिलेख को सर्वप्रथम 1837 में जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था और यह अभिलेख किसमें था? ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था। जिसे जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था वो अभिलेख ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था। अशोक के अभिलेख के अतिरिक्त अन्य अभिलेख भी हैं। इसके अंतर्गत हमें अनेक प्रशस्तियाँ मिलती हैं जिनमें दरबारी कवि लेखकों ने अपने आश्रयदाताओं की प्रशंसा की है, जिनके आश्रय में वे रहते थे उनकी प्रशंसा की है। इनमें से हाथी गुम्फा अभिलेख, गिरनार, नासिक अभिलेख, प्रयाग स्तंभ, वीत्री स्तंभ, मंदसौर, ये सारे के सारे अभिलेख हैं और इन सब के बारे में हम आगे अध्ययन करेंगे। और अभी बताया था मैंने पहले भी कि अभिलेखों का जो अध्ययन है उसको क्या बोलते हैं? एपिग्राफी बोलते हैं। तो ये जितने भी पॉइंट मैंने अंडरलाइन किए हैं ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। ये सारे ये समझो कि किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट है हमारा सबसे पहले जूनागढ़ अभिलेख।
जूनागढ़ अभिलेख शक शासक रुद्रदामन फर्स्ट से संबंधित है। ठीक है, कहाँ के थे ये? उज्जैन के थे। जूनागढ़ शिलालेख से हमें पता चलता है कि प्रसिद्ध सुदर्शन झील का निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य के बहनोई और राज्यपाल पुष्यगुप्त ने करवाया था। सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? पुष्यगुप्त ने, ये ध्यान रखना है। ठीक है, और रुद्रदामन फर्स्ट के समय में इस झील की मरम्मत कराई गई थी। मरम्मत किसने कराई थी? रुद्रदामन फर्स्ट ने। निर्माण किसने करवाया था? पुष्यगुप्त ने। मरम्मत करवाई थी रुद्रदामन फर्स्ट ने। बाद में यह फिर से स्कंदगुप्त शासनकाल के दौरान पर्णदत्त द्वारा मरम्मत किया गया। यह शिलालेख भी विष्टि या मजबूर श्रम का सबसे पहला पुरालेख साक्ष्य है। किसका? विष्टि या मजबूर श्रम का सबसे पहला पुरालेख साक्ष्य है। कौन सा? जूनागढ़ शिलालेख। ध्यान रखना है किससे संबंधित है ये? शासक रुद्रदामन फर्स्ट से। नेक्स्ट है नासिक शिलालेख। नासिक शिलालेख ये किससे संबंधित है? गौतमीपुत्र सातकर्णी। गौतमीपुत्र सातकर्णी से संबंधित है और इसमें गौतमीपुत्र सातकर्णी की उपलब्धियों का उल्लेख किया गया था, जिसकी रचना उनकी माता गौतमी बलश्री ने की थी। नासिक प्रशस्ति ने गौतमीपुत्र को अपरा, अनुमा, सौराष्ट्र, कुकुरा, अकरा, अवंती यहाँ का शासक बताया और शक राजा नहपान को हराकर सातवाहनों के पूर्व प्रभुत्व के एक बड़े हिस्से को समेटकर अपने वंश की प्रतिष्ठा बहाल की। तो इसमें हमें क्या ध्यान रखना है कि नासिक शिलालेख किससे संबंधित है? गौतमीपुत्र सातकर्णी से संबंधित है, जो कि किस गौतमीपुत्र ने की उपलब्धियों का इसके अंदर वर्णन किया गया है और रचना किसने कराई थी इसकी? गौतमी बलश्री ने। ठीक है, गौतमी बलश्री ने तो इसकी रचना कराई थी और वर्णन किसका है इसके अंदर? गौतमी पुत्र सातकर्णी की उपलब्धियों का वर्णन है इसके अंदर। किसके? नासिक अभिलेख के अंदर। चलिए नेक्स्ट, ग्वालियर प्रशस्ति शिलालेख। मिहिरकुल की ग्वालियर प्रशस्ति एक शिलालेख है जिस पर संस्कृत में मार्तछेद द्वारा सूर्य मंदिर के निर्माण का उल्लेख है। ग्वालियर प्रशस्ति किसका है? मिहिरकुल का है ये। और कौन सी भाषा में है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और किसका वर्णन है? सूर्य मंदिर के निर्माण का इसके अंदर वर्णन है, सूर्य मंदिर के निर्माण का। और सबसे पहले इसे किसने देखा था? अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसको देखा था। बस इसमें यही पॉइंट इंपॉर्टेंट है, किससे संबंधित है? मिहिरकुल से। और कौन सी भाषा में लिखा गया है? संस्कृत में। और सूर्य मंदिर के निर्माण का इसके अंदर उल्लेख है और अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसको सबसे पहले देखा था।
और लिपि कौन सी है इसकी? गुप्त लिपि है और ये श्लोक के रूप में लिखा गया है। गुप्त लिपि है, श्लोक के रूप में लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट है मेहरौली शिलालेख या गरुड़ स्तंभ। मेहरौली लोह स्तंभ को मूल रूप से ब्यास के पास एक पहाड़ी पर रखा गया था और दिल्ली के एक राजा द्वारा दिल्ली लाया गया था। कहाँ रखा था ये? ब्यास के पास एक पहाड़ी पर रखा गया था और दिल्ली का कोई राजा था वो इसे यहाँ लेके आया था दिल्ली में। मेहरौली लोह स्तंभ दिल्ली में कुतुब मीनार परिसर में स्थित है। ध्यान रखेंगे कहाँ है मेहरौली लोह स्तंभ? दिल्ली में कुतुब मीनार के परिसर में। इसके निर्माण में प्रयुक्त धातुओं की जंग प्रतिरोधी संरचना के लिए उल्लेखनीय है। मतलब इसके अंदर जो धातुएं लगी हुई हैं ये कहा जाता है कि उन पर कभी भी जंग नहीं लग सकता है, अब तक भी उन पर जंग नहीं लगा है। गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा भगवान विष्णु के सम्मान में विष्णु पद के रूप में स्थापित किया गया है। चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा भगवान विष्णु के सम्मान में विष्णु पद के रूप में इसको स्थापित किया गया है। चलिए नेक्स्ट है इलाहाबाद स्तंभ लेख या प्रयाग प्रशस्ति स्तंभ लेख। ये है समुद्रगुप्त के दरबारी कवि और मंत्री हरिसेन ने इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख या प्रयाग प्रशस्ति की रचना की है। किसने करी है? समुद्रगुप्त का दरबारी कवि कौन था? हरिसेन। हरिसेन के द्वारा इसकी रचना की गई है। इस शिलालेख के अनुसार समुद्रगुप्त ने उत्तर में 9 राजाओं को हराया और दक्षिण में 12 राजाओं को हराया। यह एक अशोक स्तंभ है जिसे अशोक ने 6 शताब्दी पहले बनवाया था, लेकिन इसके 4 अलग अलग शिलालेख हैं। अशोक स्तंभ है और इसमें 4 अलग अलग शिलालेख हैं। पहले शिलालेख में ब्राह्मी लिपि में अशोक के अभिलेख हैं पहले इसमें तो, और कौन सी लिपि में लिखे गए हैं? ब्राह्मी लिपि में। दूसरे में अशोक की पत्नी कोरवकी के धर्मार्थ कार्यों को दर्शाने वाला रानी का आदेश है दूसरे अभिलेख के अंदर। तीसरे के अंदर है हरिसेना द्वारा संस्कृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में लिखित समुद्रगुप्त की विजय। ये जो हम इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख की बात कर रहे हैं ये किस में है? तीसरे शिलालेख के अंदर है अशोक स्तंभ के। और फोर्थ है फारसी में जहांगीर के शिलालेख। ठीक है, तो इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख किससे संबंधित है? समुद्रगुप्त से संबंधित है ये। और किसने लिखा था ये? हरिसेन ने। ये इसकी इमेज है। नेक्स्ट ऐहोल शिलालेख। ऐहोल शिलालेख पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है और पुलकेशिन द्वितीय एक चालुक्य राजा था इसके दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा लिखा गया है। ठीक है, किससे संबंधित है? ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है और किसके द्वारा लिखा गया है? रवि कीर्ति द्वारा लिखा गया है। हर्षवर्धन के ऊपर पुलकेशिन द्वितीय की जीत का उल्लेख है इसके अंदर, ध्यान रखेंगे पॉइंट भी। 3 पॉइंट हो गए हैं इसके अंदर। एक तो ऐहोल अभिलेख किससे संबंधित है? पुलकेशिन द्वितीय से। दूसरा, ऐहोल अभिलेख की रचना किसने की थी? रवि कीर्ति ने की थी। और तीसरा पॉइंट है कि इसके अंदर क्या वर्णन किया गया है, किसका वर्णन किया गया है? तो हर्षवर्धन के ऊपर पुलकेशिन द्वितीय की जीत का उल्लेख है। चलिए नेक्स्ट, हाथी गुम्फा शिलालेख। ठीक है, यह है हाथी गुम्फा, ये इसकी इमेज है। हाथी गुम्फा मौर्य वंश की शक्ति के शिथिल होने पर जब मगध साम्राज्य के अनेक सुदूरवर्ती प्रदेश मौर्य सम्राटों की अधीनता से मुक्त होने लगे तो कलिंग भी स्वतंत्र हो गया। उड़ीसा के भुवनेश्वर नामक स्थान से 3 मील दूर उदयगिरी नाम की पहाड़ी है, जिसकी एक गुफा में एक शिलालेख उपलब्ध हुआ है जो हाथी गुम्फा शिलालेख के नाम से प्रसिद्ध है। हमें क्या ध्यान रखना है? हाथी गुम्फा अभिलेख, ठीक है, कहाँ से मिला है हमें? उड़ीसा के भुवनेश्वर नामक उदयगिरी नामक पहाड़ी से। इसमें हमें यहाँ से यहाँ तक बस ये ध्यान रखना है कि हाथी गुम्फा अभिलेख उड़ीसा के भुवनेश्वर में उदयगिरी नाम की एक पहाड़ी है, वहाँ से प्राप्त हुआ है। और किससे संबंधित है ये? खारवेल से, राजा खारवेल से संबंधित है ये। और कौन सी भाषा में लिखा गया है? प्राकृत भाषा में इसको लिखा गया है। और प्राचीन भारतीय इतिहास के लिए इसका बहुत अधिक महत्व है। इसके अनुसार कलिंग के स्वतंत्र राज्य के राजा प्राचीन ऐल वंश के चेती या चेदी क्षत्रिय थे। ठीक है, और चेदी वंश में महामेघवाहन नाम का एक प्रतापी राजा हुआ था, ये बताया गया है इसमें कि इसने मौर्यों की निर्बलता का लाभ उठाया था और कलिंग में अपना शासन स्थापित कर लिया था। और मेघवाहन की ही तीसरी पीढ़ी में कौन हुआ था? फिर खारवेल हुआ था। और खारवेल का ही उल्लेख किसमें है? हाथी गुम्फा अभिलेख में है। और खारवेल किस धर्म से संबंधित था? जैन धर्म से संबंधित था। और उसके समय में कलिंग की बहुसंख्यक जनता भी वर्धमान महावीर के धर्म को अपना चुकी थी। तो इसमें मेन पॉइंट हमारा है हाथी गुम्फा अभिलेख किस शासक से संबंधित है? खारवेल से संबंधित है। कौन सी भाषा में लिखा गया है? प्राकृत भाषा में लिखा गया है। और कहाँ से मिला है ये हमें? उड़ीसा के भुवनेश्वर में उदयगिरी नामक पहाड़ी से इस शिलालेख की प्राप्ति हुई है। और खारवेल किस धर्म से संबंधित था? जैन धर्म से संबंधित था ये। बस। नेक्स्ट, मंदसौर अभिलेख। मंदसौर अभिलेख का संबंध है यशोधर्मन विष्णुवर्धन से। यशोधर्मन विष्णुवर्धन का मंदसौर शिलालेख मध्य प्रदेश के मंदसौर में स्थित एक शिलालेख है जो संस्कृत भाषा में लिखा गया है और लिपि क्या है? गुप्त लिपि है इसकी।
इसका लेखन काल 532 ईस्वी में हुआ था। यह 2 फुट चौड़े, 1.5 फुट ऊंचे और 2.5 इंच मोटे पत्थर पर अंकित है। और इसका आरंभ किससे हुआ है? ओम से। सबसे पहले ओम लिखा हुआ है, बाद में सारी सब कुछ लिखा गया है। उसके पश्चात शिव का मंगलाचरण है और अंत में लिपिकार का नाम भी लिखा गया है। और ये किस में है? छंदों में है, अलग अलग छंदों में है। तो मंदसौर के बारे में हम ध्यान रखेंगे कि मंदसौर अभिलेख का संबंध किससे है? यशोधर्मन विष्णुवर्धन से संबंधित है ये लेख। और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है, गुप्त लिपि में लिखा गया है। चलिए नेक्स्ट, कलिंग शिलालेख। कलिंग नाम से पता चल गया है, अशोक से संबंधित है। कलिंग का युद्ध भी ध्यान होगा, ठीक है, जिसने अशोक को पूरी तरह से चेंज कर दिया था और उसने जो युद्ध था, मारकाट था, वो सब कुछ छोड़ दिया था। शिलालेखों के समूह में अशोक के प्रसिद्ध 14 शिलालेखों में से 11 शिलालेख हैं। और अभिलेखों की भाषा क्या है? जो अशोक के अभिलेख हैं उनमें भाषा कौन सी है? मगधी प्राकृत। और लिपि कौन सी है? ब्राह्मी लिपि है। और इसके अंदर क्या है? कलिंग के नवविजित लोगों की शांति के लिए ये लिखा गया था, कलिंग शिलालेख जो था। और इसमें कलिंग के युद्ध से संबंधित जानकारियाँ भी हैं। नेक्स्ट है हमारा मास्की शिलालेख। मास्की यह कर्नाटक के रायचूर जिले में एक पुरातात्विक स्थल है। कहाँ पे है मास्की? कर्नाटक के रायचूर जिले में है। यह मस्की नदी के तट पर स्थित है, जो तुंगभद्रा की एक सहायक नदी है। कौन सी? मस्की जो है वो तुंगभद्रा की सहायक नदी है। सम्राट अशोक का पहला शिलालेख था कौन सा? मस्की। ठीक है, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इसे ध्यान रखेंगे कि सम्राट अशोक का पहला शिलालेख कौन सा था? ये था मास्की, पहला शिलालेख था ये किसका? अशोक का। और इसमें अशोक को क्या कहा गया है? देवनाम प्रिय या पियादस्सी के बजाय अशोक नाम शामिल था। अच्छा, इसके अंदर देवनाम प्रिय के स्थान पे इसमें क्या नाम मिला है अशोक का? अशोक ही नाम मिला है। ठीक है, शिलालेख एक बौद्ध धर्म शासन बना हुआ है और लोगों को बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का पालन करने के लिए कहता है। यह उत्तर पूर्वी कर्नाटक की कृष्णा घाटी तक मौर्य शासन के प्रसार का भी सुझाव देता है। ठीक है, तो मास्की शिलालेख हो गया, कर्नाटक का पुरातात्विक स्थल है। और क्या है इसके अंदर? ये अशोक का पहला शिलालेख है और इसके अंदर अशोक को देवनाम प्रिय ना कह के क्या कहा गया है? अशोक कहा गया है। चलिए चलो तो कुछ और इम्पोर्टेंट अभिलेख हैं हमारे जो मैं आपको वन वर्ड में बता रही हूँ। जैसे हमारा था एरन अभिलेख, एक एरन अभिलेख था और एरन अभिलेख में किसके बारे में बताया गया था? सती प्रथा का पहला साक्ष्य मिलता है किसके अंदर? एरन अभिलेख के अंदर। ये पॉइंट ध्यान रखना है कि एरन अभिलेख में क्या पता चलता है हमें? सती प्रथा के बारे में पता चलता है। और किससे संबंधित था ये? ये भानुगुप्त से संबंधित था एरन अभिलेख। ठीक है। दूसरा है हमारा एक पॉइंट कि जो हाथी गुम्फा अभिलेख था उसमें भारतवर्ष का जिक्र भी किया गया है। ठीक है, हाथी गुम्फा अभिलेख मैंने पीछे पढ़ा दिया है, लेकिन उसके बारे में एक पॉइंट ये ध्यान रखेंगे कि हाथी गुम्फा अभिलेख में भारतवर्ष का जिक्र किया गया है, क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भारतवर्ष का जिक्र कौन से अभिलेख में किया गया है, तो हम बताएंगे हाथी गुम्फा अभिलेख में। तीसरा है हमारा एक है सोहगोरा अभिलेख। सोहगोरा का अभिलेख भी था। सोहगोरा के अभिलेख में हमें सर्वप्रथम दुर्भिक्ष की जानकारी पता चलती है। किसकी? दुर्भिक्ष की जानकारी देने वाला पहला अभिलेख कौन सा था? सोहगोरा का अभिलेख। ये सारे lucent से लिए गए हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। ठीक है, सोहगोरा दुर्भिक्ष से संबंधित है। हाथी गुम्फा में भारतवर्ष का जिक्र किया गया है। एरन में सती प्रथा का पता चला था और एरन अभिलेख भानुगुप्त से संबंधित है। और हाथी गुम्फा तो बता दिया खारवेल से संबंधित है। ठीक है, और मंदसौर के अंदर मंदसौर अभिलेख जो था, जो हमने अभी पीछे पढ़ा है, इसके अंदर एक और पता चला है रेशम बुनकर की श्रेणियों का। जो रेशम बुनकर थे उनकी श्रेणियों का इसके अंदर पता चला है। किसके अंदर पता चला है? मंदसौर अभिलेख के अंदर। ठीक है, और अभिलेखों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? पहले भी बता दिया मैंने, एपिग्राफी बोलते हैं। चलिए दोस्तों, तो ये थी कुछ इम्पोर्टेंट inscriptions आज के, और जितने भी पॉइंट मैंने आज इसके अंदर करा दिए हैं वो किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछे हुए क्वेश्चन हैं। तो I hope आप सबको अच्छे लगे होंगे। और क्लास में आगे बढ़ने से पहले जो पहली जो दो क्लास है उनका भी रिवीजन कर लेंगे और फिर ये वाली क्लास देख लेंगे। ठीक है दोस्तों, okay, thank you so much.